अचे कल एक और सेशन मार्केट में हमने देखा जिसमें मार्केट बिल्कुल डिरेक्शन लेस रही पूरा दिन थोड़ा बहुत फ्लाट लाइन के आसपास ही मुव करती रही और तोर्स दे एंड जाके वह फ्लाइन में पास ही बंद हो गई यह पूरा वीक जो था यह इसमें मार्केट डिरेक्शन लेसी रही किसी भी डिरेक्शन में मुव नहीं की थोड़ा जप्लस होती थी 100-100-100-100-100-100-100 पॉइनस होती थी और एवेंचली जो न लेवल के पास ही आके पिछले चाल दिन में गई अचे कल के दिन में जो बायर्स थे वह इंडिविजून जो नहीं कर रहे थे वह कल बाइंग भी नहीं थे जिसमें कल की अगर sellers में देखे तो foreigners थे, banks थे, companies थे, mutual funds थे और brokers थे तो mainly institutions अपर्ट फॉम insurance companies कल के दिन में sellers थे थे अच्छा, news flow की अगर बात करने, news flow में भी कोई ऐसी major news नहीं है जो कि market को कोई बहुत जादा impact करे एक तो state bank के foreign reserves के अवाले से news थी कि वह slightly बढ़े है, 9.233 billion हो गया है, dollars में यह amount है, जो कि last week में 9.122 billion थे इसके लावे एक कराची electric के अवाले से news है कि यह 25 billion का amount raise कर रहे है, through Islamic bonds या सुभूप जो होते हैं तो यह दो news थी जो market related थी, बहुत जादा impact market के उपर नहीं है, market view कि अगर बात करने, market view हमारा अभी भी intact है, जो पिछले 4 दन से, market में काम sell करके ही करना चाहिए, market में थोड़ा सा अगर room मिलता है, upside, even अगर 200-300 point के ही मिलती है, तो आप भी बेच के काम करना चाहिए, और फि बाला से बाइन बेगे